तो मदप्रदेश में एक बार फिर से लाउड स्पीकर का मुद्दा गर्माता हुआ दिखाई दे रहा है तो एक बार फिर से लाउड स्पीकर को लेकर विवाद शुरू हो चुका है एक बार फिर से बवाल यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे रहा है दरसल आईएस शेल वाला हुआ दिखाई दिया बतादे कि आये से शेल वाला माटे ने सूशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर यह पोस्ट किया लाओड स्पीकर को लेकर उन्होंने यहाँ पर यह लिखा है कि क्या इनके शोर से कोई डिस्टरब नहीं होता जो आधी आधी रात तक बचते हैं उनसे किसी को कोई डिस्टरबेंस नहीं होता तो यहाँ पर उन्होंने कई बड़े सवाल भी खड़े किये हैं तो अब उनका ये पोस्ट किस तरफ है, किस बात को लेकर उन्होरे निश्वान असाधा है, इन सभी मुद्दों को लेकर अब यहाँ पर जो गहमा गहमी है, उसका दौर भी शुरू हो चुका है, तो मादर पुदेश में लाउड स्पीकर का मुद्दा, जो कि जिस पर सियासत भी काफी हुई थी, जिस तरीके से लाउड स्पीकर को लेकर सरकार ने फैसल लिया था, उसके बाद काफी राजनीती भी हुई थी, और एक बार फिर से जिस तरीके से आईयस का पोस्ट सामने आया है, और उससे ऐसा लगता है कि एक बार फिर से इससे बयान बाजी का जो द उन्होंने कई तरफ निश्वाना भी साधा है। करना चाहिए। खास करके जो आसपास में जो लोग रहते हैं जो मरीज रहते हैं उनको काफी प्रॉब्लम होती है। और नौइज पॉल्यूशन को लेकर के लगातार सरकार जो है काम कर रही हम देख रहे हैं कई बड़े फैसले जो है मुखमंत्री मोहन यादव खुद लेते हुए नजर आते हैं। ऐसे में जब आईएस ने सवाल उठाया है तो इसके बाद से तमाम सारी जो राजनेतिक दल है वो भी उन्होंने भी अपनी टिपनेया शुरू कर दी है। अब देखने वाली बात यह होगी कि जिस तरीके से यह सवाल उठाया का है एक आईएस ओफिसर के द्वारा इसके बाद से सरकार का क्या रूख रहने वाला है क्योंकि मुखमंत्री मोहन यादव पहले से जो है लौड़ स्पीकर को लेकर करके कई सारे जगों पर उन्हें प क्योंकि मुखमّ 우리가ए देखने जो है जो है उन्हेंका है ल gla झाया, मुखमंत्री मुखमंत्री देखने पोगारा को डेंसरे छो चक को कि अपनार अन्हें पन्हें उसने चला़े से अजाया कि मुखमंत्री मोह ढई idolatorsा टीशत्री मेह है जवामका का आपकोस वाम सिहादी है झाल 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 झाल